हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से पावर पॉइंट में आप थ्री डी शेप्स बना सकते हैं जिसमें हमें एक होल का इफ़ेक्ट देना है, यानी एक तरह से हॉलो पाइप्स या कोई और शेप जो आप बनाना चाहें, जो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं बाद में। तो सबसे पहले देखते हैं कि थ्री डी शेप्स कैसे बनाते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं, पर जो मैं यूज़ करती हूँ वो कुछ इस तरह से है। सबसे पहले हम शेप्स में जाके कोई भी एक शेप इंसर्ट करेंगे। ये फ़िलहाल टू डी है, इसमें कोई थ्री डी प्रॉपर्टी नहीं है। आप इस पर क्लिक कीजिए, आप शेप इफेक्ट्स में जाइए, वहाँ पे एकदम बॉटम पे थ्री डी रोटेशन का ऑप्शन है, उसमें भी एकदम बॉटम पे थ्री डी रोटेशन ऑप्शंस हैं, आप उस पर क्लिक कीजिए। मैं यूजुअली यही पाथ फॉलो करती हूँ, इसीलिए इसकी आदत हो गई है। यहाँ पे थ्री डी फॉर्मेट है, आप इस पे जाइए। विड्थ और हाइट, विड्थ और हाइट ऐसा दो बार लिखा है, एक टॉप के लिए है, एक बॉटम के लिए है। फ़िलहाल ये टू डी है, सिलेक्टेड है, तो मैं यहाँ पे हाइट की वैल्यू बढ़ा रही हूँ। आप सीधा कोई लार्ज वैल्यू रख सकते हैं, हंड्रेड, टू हंड्रेड, फाइव हंड्रेड, कुछ भी। फ़िलहाल आपको ये टू डी ही दिख रहा होगा। आप इसे वापस से सिलेक्ट कीजिए और थोड़ा नीचे आइए, यहाँ पे थ्री डी रोटेशन का ऑप्शन है। अब आप इसे थोड़ा रोटेट करके देखिए। तो यूजुअली मैं इस तरह से थ्री डी इफेक्ट चेक करती हूँ। यहाँ पे जो विड्थ है उसको आप ज़ीरो कीजिए तो एकदम क्यूब जैसा शार्प एजेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और जो नीचे हमारे पास विड्थ और हाइट है, अगर आप उसे वेरी करेंगे तो इसी तरह से उसकी जो लेंथ है वो बढ़ जाएगी एंड विड्थ को आप ज़ीरो कर दीजिए। यानी आप किसी एक को टू हंड्रेड कर सकते थे, यहाँ पे मैंने दोनों को हंड्रेड हंड्रेड किया और अब आप इसे रोटेट करके देख सकते हैं। अब आते हैं, अगर मुझे इसी क्यूब में एक होल का इफेक्ट देना है, वो भी थ्री डी में, तो टू डी के लिए तो इजी है। आ, हम लोग यहाँ पे एक शेप लेंगे और उसमें से दूसरी शेप जो हमें माइनस करनी है वो बनाएंगे, और फिर उसके बाद हम पहले बाहर वाली शेप सिलेक्ट करेंगे, फिर अंदर वाली, फिर हम लोग यहाँ पे जो ऊपर हमारे पास ऑप्शंस हैं उसमें मर्ज शेप्स में जाएंगे और सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो ये मुझे मिल गया two D effect. Two D यानी कि एक स्क्वायर है जिसमें एक होल है। अब मुझे इसे थ्री डी करना है। अब आप वापस से हाइट बढ़ाइए। हाइट बढ़ाएंगे तो विड्थ की एक्चुअली बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू सिक्स आती है, आप उसे ज़ीरो कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने हाइट और टॉप और बॉटम दोनों में हाइट दी। अब आप देखिए जो होल था वो ऑटोमेटिकली थ्री डी में एक्सटेंड हो गया है। uh, मैं यहाँ पे विड्थ को दोनों केसेस में ज़ीरो कर दूँगी तो अब आपको दोनों में डिफरेंस दिख जाएगा। uh, दोनों क्यूब है बट एक में होल है, एक में होल नहीं है। uh, ये जो डार्क शेड आता है वो बाउंड्री की वजह से आता है, तो आप नो आउटलाइन कर सकते हैं या रख भी सकते हैं। अब ये जो होल है ये बहुत अच्छे से नहीं दिख रहा है। आप शेप फिल में जाइए, वहाँ पे ट्रांसपेरेंसी का एक ऑप्शन होता है, आप ट्रांसपेरेंसी थोड़ा इंक्रीज़ कीजिए तो पहले वाले पे कोई असर नहीं होगा, बट दूसरे वाले पे जब आप ऐसा करेंगे तो हमारा जो होल हमने क्रिएट किया है वो आपको दिखेगा। और अगर बहुत अच्छे से देखना है तो आउटलाइन में कोई डार्क कलर ले लीजिए, तो उससे जब हम लोग ट्रांसपेरेंसी को इंक्रीज़ करेंगे तो जो बाउंड्रीज़ हैं वो और प्रोमिनेंटली दिखेंगी, ठीक है। तो तब आपको ये जो होल है ये और अच्छे से दिखेगा। और यहाँ पे अब आप इसे सेट कर सकते हैं, क्योंकि हम एक इमेज बनाते हैं तो हम हर तरह की डायरेक्शंस नहीं रख सकते, हमें कोई एक सिलेक्ट करनी होती है। यहाँ पे मैं रैंडमली इनको रोटेट कर रही हूँ जस्ट टू शो कि किस तरह से ये दिख रहा है। दोनों में डिफरेंस काफ़ी क्लियर है, एक में होल नहीं है, एक में होल है। तो एक क्विक रिविजन यहाँ पे। तो सबसे पहले हमें लेनी है एक शेप जो कि हमारी आउटर शेप होगी। फिर हमें लेनी है दूसरी शेप जिस शेप का हमारे पास होल होना चाहिए। यहाँ पे मैं अभी दो अलग शेप्स ले रही हूँ डेमोन्स्ट्रेशन के लिए। अब हमें बाहर वाला सिलेक्ट करना है, उसमें से अंदर वाला सब्ट्रैक्ट करना है। माइनस करते ही आपको एक टू डी शेप मिल जाएगी। फिर हम जाएंगे थ्री डी शेप्स में, जहाँ पे हमारे पास हाइट इंक्रीज़ करने का ऑप्शन है। विड्थ को मैं ज़ीरो रखूँगी फ़िलहाल, बट हाइट हमने इंक्रीज़ कर दी है। थोड़ा सा आप रोटेट कीजिए तो आपको थ्री डी इफेक्ट दिख जाएगा। अब क्योंकि मेरे पास हाइट मुझे एक schematic के लिए बनानी है तो कितनी भी रख सकती हूँ, तो मेरा प्रेफर्ड ऑप्शन होता है कि मैं थोड़ा सा टिल्ट करके फिर उसे हाइट दूँ ताकि मुझे अंदाज़ा मिल जाए। बाकी आप वैल्यूज़ भी टाइप कर सकते हैं एंड इसे रोटेट करके आप अपनी प्रेफर्ड पोजीशन में फिक्स कर सकते हैं और हम लोग ट्रांसपेरेंसी भी चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास कलर चेंज करने के ऑप्शंस हैं। अगर आप आउटलाइन का कलर चेंज करेंगे तो आपको जो डार्क पोर्शन दिख रहा है इसका कलर चेंज होते हुए दिखेगा, और अगर शेप फिल का ऑप्शन चेंज करेंगे तो आपको जो मेन हमारा शेप था जो टू डी में हमें मिला था उसका कलर चेंज होते हुए मिलेगा। तो आप अलग-अलग शेप्स और अलग-अलग कलर्स और अलग-अलग थ्री डी ओरिएंटेशन यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमारी तरफ से इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, keep exploring PowerPoint presentation, इसमें बहुत कुछ है। Thank you so much.